हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यहटूब चैनल पर तो इस उड़ों में मैं आपको बताने वाले हैं कि अगर बुलुटूथ कनेक्ट नहीं हो रहा है या फिर काम नहीं कर रहा है तो कैसे इसे सही करेंगे तो देखे इसके लिए आपको mobile के settings में जाना है setting में जाने के बाद सबसे नीचे आएंगे यहाँ पर आपको एक option मिलेगा system settings या additional setting नाम से आपको इस option पर क्लिक करना है अगर system setting या additional setting नहीं आपके phone में रहेगा तो मैं अभी आपको एक और तरीका बता दूँगा उसे सबी phone में होता है तो आपको इस पर क्लिक करना है फिर सबसे नीचे आएंगे यहाँ पर back up and reset का option मिलेगा इस पर क्लिक करना है फिर सबसे नीचे reset phone का option मिलेगा इस पर क्लिक करना है अब आपको ऊपर एक option मिलेगा reset network settings द्यान रहे Reset Network Setting पर इक क्लिक करना है इस पर इक क्लिक करने से आपका जो बुलतूत है Reset हो जाएगा कुछ भी आपका डिलीट नहीं होगा तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं अपने मुवाइल का pattern या password डाल देना है जो भी लाकी स्क्रीन का है फिर Reset Network Setting पर क्लिक कर देना है इस तरीके Resetting होगा अब देखे इतना करने के बाद बैक आना है अब यहाँ सेटिंग में अगर नीचे सिस्टम सेटिंग या एडिसेनल सेटिंग अगर नहीं मिलेगा तो आप सेटिंग में सबसे उपर सर्च बार में क्लिक करके Reset लिखेंगे इस पेलिंग बस आप सही लिखना गलत लिखेंगे तो नहीं आएगा इस पेलिंग आप देख लिजिए फिर आपको यहाँ पर Reset Network Setting का ओप्सन मिल जाएगा इस पर आपको क्लिक कर देना है फिर सबसे उपर Reset Network Setting पर क्लिक कर देंगे यहाँ से भी आप आसानी से Reset कर सकते ह इतना करने के बाद अपने मुवाइल का जो पावर बटर ने जिससे आप मुवाइल को लाग करते हैं इसे दबाना है कुछ सेकेंड के लिए चार से पांस सेकेंड के लिए यहाँ पर Reset या Reboot का Option मिलेगा उपर की तरफ स्लाइड करने का Option आएगा या क्लिक करने का आपको इस पर क्लिक करके देखे फिर से क्लिक कर देंगे हमारा फोन अपने आफ ही स्विच ओफ वकर स्विच ओन हो जाएगा आपको भी ऐसे ही करना है इससे कुछ डिलिट नहीं होता है आपकी जो प्रॉलम रहेगी उससे ही हो जाएगी फिर आप बुलतूत को चालू करना बुल करेंजिये थेंक यू